अफगानिस्तान में तालिबानी कबजे के बीच काबुल से भारतियों को निकालने का सलसला जारी है आज 78 लोगों को लेकर एयर इंडिया का AI-1956 विमान तजाकिस्तान की राजधानी दुशामबे से उडान भड़ चुका है इन में 25 भारतिय हैं ये विमान भारत पहुँच चुका है इस विमान में आ रहे हैं लोगों में वे तीन सिक भी शामिल हैं जो गुरुगरंत साहिब को सर पर रख कर ला रहे हैं इन लोगों को पहले Air Force के विमान से काबुल से दुशाम पे पहुँचाया गया था फिर बीती रात वहां से Air India के विमान से दिल्ली के लिए रवाना किया गया सिक्समुदाय के लोगों का एक विडियो भी सामने आया है जिसमें वे फ्लाइट के अंदर ही जो बोले सो निहाल और वाहिगुरु जीद अखाल सा वाहिगुरु जीदी फत्य बोलते होई नजर आ रहे हैं ये विडियो विदेश मंत्राले के प्रवक्ता ने शेयर किया है भारत समेट दुनिया भर के देश अफगानिस्तान से अपने नागरिकों को निकालने की कोशिश में हैं अमेरिकी रोश्रुपती जो बाइडन ने भी कहा था कि 31 अगस तक काबुल से लोगों को निकालने का काम पूरा किया जाएगा इस बीच तालिबान के प्रवक्ता सुहेल शाहीन ने एक बयान जारी कर कहा है और धमकी दी है कि 31 अगस तक काबुल एयरपोर्ट से कबजा छोड़ दें और अपने देश लोट जाएं तालिबान की इस धमकी का फ्रांस ने जवाब दिया है फ्रांस ने साफ कहा है कि 31 अगस की डेडलाइन के बाद भी हम अपने नागरे को काबुल से निकालने का काम जारी रखेगे